दोस्तों, आज की वीडियो में कवर करूंगी Kapas ki kheti. Kapas ki kheti में आप बेसल डोज में क्या-क्या फर्टिलाइजर यूज करने चाहिए, यानी कि कम से कम खर्चे में अच्छा एक फर्टिलाइजर कॉम्बिनेशन कैसे तैयार कर सकते हैं, कौन-कौन से खाद है जो बुआई से पहले देना चाहिए और फर्स्ट पानी के साथ में आपको क्या देना चाहिए, सेकंड पानी के साथ में कौन-कौन से फर्टिलाइजर यूज करने चाहिए, थर्ड पानी के साथ में आपको क्या देना चाहिए, संपूर्ण जानकारी कवर करूंगी। अगर आप Kapas ki kheti करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। बिना स्किप किए कंप्लीट वीडियो जरूर देखना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहे। तो दोस्तों, Kapas ki kheti में बेसल डोज में सबसे पहले आपको क्या देना चाहिए, कौन-कौन सा फर्टिलाइजर आप यूज कर सकते हैं। दो कॉम्बिनेशन आपको बताऊंगी, दोनों में से जो अवेलेबल हो जाए वो आप यूज कर लें। फर्स्ट आप ले सकते हैं दोस्तों एसएसपी पिचहत्तर के जी पर एकड़ के हिसाब से। एसएसपी के साथ में आप यूरिया ले लें 30 केजी पर एकड़ के हिसाब से और पोटाश ले लें। जिंक आपको साथ में नहीं लेना है, तो जिंक आपको बाद में यूज करना है। पोटाश आप लेंगे 10 केजी पर एकड़ के हिसाब से। बेसल डोज में आप यानी बुआई से पहले आप खेत की तैयारी करके और सीड की बुआई से पहले जो खाद वगैरह डालते हैं तो उसमें आप ये यूज करें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। एसएसपी की बात करूँ तो एसएसपी सिंगल सुपर फॉस्फेट, जिसमें फास्फोरस आता है 16%, सल्फर आता है 11% और कैल्शियम आता है 19% और जिंक कोटेड वगैरह सल्फर आते हैं तो उनमें 1-2% वो भी आते हैं। वो एसएसपी भी आप यूज कर सकते हैं। और जो सिंपल एसएसपी आती है बहुत ही रीजनेबल प्राइस में ये अवेलेबल हो जाता है, तो आप ये भी आप यूज कर लें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों एसएसपी और यूरिया को मिक्स करें तो विशेष सावधानी जरूर ध्यान में रखनी है। और किसान दोस्त जानते भी होंगे कि एसएसपी यूरिया को एक साथ में मिलाते हैं तो ये पिघलने लग जाते हैं, इसलिए प्लॉट में जाइए, जहाँ पे आप बुआई करेंगे वहाँ पे जा कर के मिक्स कीजिए और तुरंत अपने प्लॉट में बुआई कर दीजिए। मिक्स करके इसको रखें नहीं, नहीं तो ये पिघलने लग जाएगा और बुआई में प्रॉब्लम आएगी। अगर एसएसपी अवेलेबल नहीं हो पा रहा है तो आप डीएपी यूज कर सकते हैं। डीएपी प्लस पोटास आप यूज कर लें। डीएपी डाइअमोनियम फॉस्फेट, डीएपी में आता है नाइट्रोजन प्लस फास्फोरस का कॉम्बिनेशन आता है, फास्फोरस 46% और नाइट्रोजन आता है 18%। डीएपी 25 केजी और उसके साथ में आप पोटास 10 केजी यूज कर लें, और इससे ज़्यादा आप कुछ भी ना दें। उसके बाद में आप सेकंड पानी थर्ड पानी के साथ में आप यूज करें।
फर्स्ट पानी के साथ में दोस्तों आपको कुछ भी नहीं देना है, ना ही क्योंकि क्रॉप बहुत ज़्यादा छोटी होती है और गर्मी का टाइम होता है तो छोटी फसल में ही पानी देना होता है। तो छोटी फसल में वैसे ही बेसल डोज में इतने फर्टिलाइजर दे दे चुके होते हैं, एसएसपी है, डीएपी है या फिर यूरिया है, जो भी आप बेसल डोज में डाल रहे हैं, जो भी आप कॉम्बिनेशन डालें, तो इसलिए फर्स्ट पानी के साथ में आपको कुछ नहीं देना है। सेकंड पानी के साथ में दोस्तों आपको देना है चार से पाँच के जी पर एकड़ के हिसाब से यूरिया, प्लस आपको जिंक यूज करना है दो के जी पर एकड़ के हिसाब से। यूरिया के साथ में आप मिला लें और यूज कर लें। जिंक और यूरिया का कॉम्बिनेशन है तो आप इसको एक साथ में यूज कर लें। सेकंड पानी में अगर आप जिंक नहीं दे पाए हैं तो थर्ड पानी के साथ में आप जरूर यूज कर लें। थर्ड पानी में भी यूरिया देना है। थर्ड पानी जब आप दें अपनी क्रॉप में, क्योंकि फ्लोरिंग स्टेज से पहले पहले ही तीन पानी लग चुके होते हैं, तो चार से पाँच के जी पर एकड़ के हिसाब से यूरिया प्लस आप जिंक ले सकते हैं। अगर सेकंड पानी में आपने जिंक नहीं दिया तो दो के जी पर एकड़ के हिसाब से जिंक। शॉर्ट में रिपीट करूँ तो फर्स्ट पानी में कुछ नहीं देना है, सेकंड पानी में यूरिया प्लस जिंक देना है, थर्ड पानी में यूरिया। जिंक सेकंड में नहीं दिया तो फिर आप थर्ड पानी में दे दें। अगर दोस्तों आप कपास की खेती कर रहे हैं तो आगे भी हमारे डिटेल वीडियो आते रहेंगे, कपास में कौन से इंसेक्ट का प्रकोप होता है, कौन कौन सी डिजीज आती है, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।